हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम आपके लिए एक बहुत ही प्यारी कहानी लेकर आए हैं, जो कि आपकी Rainbow 5th क्लास की Lesson-6 से ली गई है और जिसका नाम है The Clever Farmer. Clever means होता है चालाक या चतुर, फार्मर मीन्स किसान। तो ये कहानी एक किसान की है जो कि बहुत ही चालाक या चतुर है। तो आइए इस कहानी का अनुवाद समझते हैं, क्योंकि ये स्टोरी किसमें है? इंग्लिश में। और इंग्लिश की स्टोरी को भी पढ़ने में कितना मजा आता है, आइए हमारे साथ इस स्टोरी को पढ़िए। This is a story of a clever farmer. Clever means चालाक, स्टोरी मीन्स कहानी, फार्मर मीन्स किसान। This is a story, यह एक कहानी है, ऑफ ए Clever Farmer, एक चालाक किसान की। Who lives on the hill side. Who means जो, लिव्स रहता है, ऑन द हिल साइड पहाड़ी की तरफ या पहाड़ी के ऊपर। Where farmers do terrace farming. Where जहां, फार्मर्स किसान, डू करते हैं, टेरेस फार्मिंग। टेरेस फार्मिंग का मतलब होता है सीढ़ीदार खेती। जैसा कि इस पिक्चर में आप देख सकते हो, ये यहाँ पर पहाड़ियां हैं, हिल्स हैं, तो प्लेन मैदान नहीं है। तो जो यहाँ पर खेती यानी फार्मिंग की जाती है वो इस तरह से की जाती है। ये जो पहाड़ियाँ बनी हुई हैं जिसमें आप देख रहे हो ग्रीन कलर दिख रहा है, ये सारी फसल क्रॉप्स हैं, इन पहाड़ियों के ऊपर की गई है। तो इसको बोलते हैं सीढ़ीदार खेती। Once a farmer bought a field near a hillside. Once means एक बार, ए फार्मर एक किसान ने, what means खरीदा, अ फील्ड एक खेत, नियर अ हिल साइड पहाड़ी के पास, नियर मीन्स पास। He then bought a pair of bullocks. Then तब, ही उसने, what खरीदा, अ पेयर ऑफ बुलक्स मतलब बैलों का, बैल का जोड़ा, उसने दो बैल खरीदे। And began ploughing his field happily. और एंड और, बिगेन प्लोइंग, बिगेन मीन्स शुरू हो गया, प्लोइंग मीन्स हल चलाना या खेत को जोतना, हिज फील्ड अपने खेत को, हैप्पीली मीन्स प्रसन्नतापूर्वक या खुशी से।
और वो खुशी से उन बैलों से अपना खेत जोतने लगा। हार्डली मीन्स मुश्किल से। Had he ploughed half of the field मुश्किल से उसने ही मीन्स उसने प्लाउड मीन्स जोत पाया था या हल चला पाया था हाफ़ ऑफ़ द फ़ील्ड खेत का आधा, यानी आधा खेत। हा, मुश्किल से उसने आधा खेत ही जोत पाया था। When a tall man came and cried out angrily तभी व्हेन उसी समय अ टॉल मैन एक लंबा आदमी केम आया एंड क्राइड आउट और तेज़ी से चिल्लाया एंग्रीली गुस्से में। एंग्रीली मीन्स गुस्से से या नाराज़ होकर hey you there my house is at the foot of this hill hey you तुम देयर वहाँ my house मेरा घर है at the foot of this hill इस पहाड़ी के नीचे। What are you doing on my terrace what क्या यू तुम डूइंग कर रहे हो ऑन my terrace तुम मेरे इस घर की छत पर क्या कर रहे हो? Please do not get angry be calm replied the farmer उस किसान ने रिप्लाइड उत्तर दिया प्लीज़ कृपया डू नॉट गेट एंग्री कृपया नाराज़ मत हो वी काम शांत हो जाओ। काम मीन्स शांत हो जाओ। We means होना, काम मीन्स शांत। शांत हो जाओ। He said further he means उसने सेड मीन्स कहा फर्दर मीन्स आगे। आगे उसने कहा I am ploughing the field to sow the seeds I means मैं एम प्लोइंग जोत रहा हूँ या हल चला रहा हूँ द फ़ील्ड इस खेत में टू सो द सीड्स बीजों को बोने के लिए। टू सो मीन्स बोने के लिए। द सीड्स बीजों को। बीज बोने के लिए मैं इस खेत को जोत रहा हूँ। When I grow the crop जब मैं इस फ़सल को उगा लेता हूँ या उगा लूँगा ग्रो मीन्स उग जाएगी, उपज जाएगी। द क्रॉप फ़सल I shall share the harvest with you every year I shall share मैं शेयर कर लूँगा, बांट लूँगा। द हार्वेस्ट हार्वेस्ट मीन्स फ़सल विद यू तुम्हारे साथ। एवरी ईयर हर वर्ष, प्रत्येक वर्ष। जब इसकी फ़सल, इस खेत की फ़सल हो जाएगी या जब मैं किसी भी फ़सल को उगा लूँगा तो प्रत्येक वर्ष, हर वर्ष इस आपके साथ बांटूँगा। One year you take what grows below the ground and the next year you take what grows above the ground. One year एक साल, यू तुम, टेक लेना, व्हाट जो, ग्रोज उगता है, बिलो मीन्स नीचे, द ग्राउंड ज़मीन के अंदर, यानी ज़मीन के नीचे से मतलब है ज़मीन के अंदर का भाग जो उगता है वो एक साल आप लेना। एंड और द नेक्स्ट ईयर और अगले वर्ष you take what grows above the ground और अगले वर्ष जो ज़मीन के ऊपर उगे वो आप लेना। यहाँ पर फार्मर ने ये कहा है कि जो भी फ़सल उगेगी उसका ऊपर का हिस्सा एक साल आप ले लेना और एक साल मैं ले लूँगा। इसी तरह से ज़मीन के अंदर का एक हिस्सा एक साल आप ले लेना और अगले वर्ष मैं ले लूँगा। The tall man was pleased, लंबा आदमी खुश था, प्रसन्न हुआ। He had no idea of the farmer's plan. He means उसके पास, हैड नो आइडिया कोई विचार नहीं था, ऑफ द फार्मर्स प्लान किसान के योजना का, किसान की योजना का, ऑफ फूलिंग हिम कि किसान उसे फूलिंग यानी बेवकूफ बना रहा है। फूलिंग मीन्स बेवकूफ बनाना, मूर्ख बनाना। तो देखते हैं आगे कि वो किस तरह से मूर्ख बनाने वाला है भाई इस कहानी में। The first year the farmer sowed wheat. पहले साल द फार्मर उस किसान ने सोड, सोड बोए वीट गेहूँ। पहले साल उस किसान ने गेहूँ बोया। He took all the wheat as it grew above the ground. He means वह, टुक मीन्स ले गया, ऑल द वीट पूरा गेहूँ, एज क्योंकि इट यह ग्रू उगा था, अबव द ग्राउंड जमीन के ऊपर, क्योंकि ये जमीन के ऊपर उगा था। And gave the roots, gave means दे दिया, रूट्स मीन्स जड़ों को, टू द टॉल मैन उस लंबे आदमी को क्या दे दिया, रूट्स जड़ें, which were below the ground जो कि जमीन के नीचे थी, यानी जमीन के अंदर थी, बिलो मीन्स नीचे।
The tall man got angry got angry नाराज़ हो गया। लंबा आदमी नाराज़ हो गया। He told the farmer he means उसने टोल्ड मीन्स कहा the farmer means किसान, उस किसान से कहा दैट द नेक्स्ट टाइम कि अगले, अगली बार या अगले समय में he would take the part he means वह वुड टेक मीन्स लेगा द पार्ट हिस्सा which would grow above the ground जो ज़मीन के ऊपर होगा एबव होगा एबव मीन्स ऊपर। The farmer agreed वह किसान सहमत हो गया, राज़ी हो गया एग्रीड मीन्स राज़ी हो गया। The next year the farmer grew groundnuts अगले वर्ष द नेक्स्ट ईयर अगले वर्ष द फार्मर उस किसान ने ग्रू उगाई ground nuts ground nuts means होता है मूंगफली। When the crop was ready जब द क्रॉप फ़सल वाज रेडी तैयार थी the farmer took all the groundnuts as it grew below below the ground. Farmer किसान टुक ले गया ऑल द ग्राउंडनट्स सारी मूंगफली एज क्योंकि it grew below the ground क्योंकि ये कहाँ थी? ज़मीन के बिलो नीचे थी, अंदर थी। The poor tall man got only the leaves which were above the ground. The poor poor से मतलब गरीब से नहीं है, बेचारे से। क्यों बेचारा? क्योंकि वो उस किसान की प्लान को यानी चतुराई को नहीं समझ पाया, इसलिए बेचारा कहा गया है। बेचारा वह लंबा आदमी टॉल मैन गॉट ले गया ओनली केवल द लीव्स पत्तियाँ which were above the ground जो कि ज़मीन के ऊपर थी। इन दिस वे इस तरह से इन दिस वे मीन्स इस तरह से the tall man was fooled इस तरह से वो लंबा आदमी वाज फूल्ड मूर्ख बन गया बाय द फार्मर अगेन उस किसान के द्वारा बाय मीन्स द्वारा और अगेन मीन्स दोबारा। इस तरह से उस किसान के द्वारा वह लंबा आदमी मूर्ख बनाया गया और इस कहानी से हमें एक शिक्षा मिलती है, वो ये है कि क्लेवरनेस इज़ नॉट विजडम.
चतुराई, बुद्धिमानी नहीं होती है। तो बच्चों, इस स्टोरी को सुनकर कैसा लगा? और इस स्टोरी में दिए हुए कुछ वर्ड मीनिंग इस बुक में भी हैं, आप इनको भी नोट करके याद करिए। इसके साथ ही साथ इस स्टोरी में आए हुए प्रत्येक वर्ड का हिंदी अर्थ समझिए और उसको अपनी कॉपी पर नोट करते जाइए, ताकि आप कभी भी इस स्टोरी को इन मीनिंग्स की सहायता से स्वयं पढ़ सकें।